अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाब। तो कैसे हैं आप लोग? अभी इस वीडियो में बात करेंगे saudi अरब की बहुत सारी ज़रूरी news है। पचास हज़ार, दस हज़ार, पाँच हज़ार रियाल का चालान जुर्माना लगाया जाएगा अजनबियों पर अगर आप ये नियम तोड़ते हैं। बिना परमिट के नो एंट्री है। तो बहुत सारी अपडेट्स है। प्लस आप आलू खाते हैं तो आलू में शायद नशा हो सकता है। और saudi गजट्स की तरफ से ऑफिशियली saudi गवर्नमेंट ने नया अनाउंसमेंट किया है, जो को अपना कोरोना की दवा लगाई है वो दवा से क्या हो सकता है उसके बारे में भी अपडेट आई है। बहुत सारी अपडेट्स है। मदीना में एक लड़की को छेड़ा है किसी अजनबी ने, तो वीडियो पर देखिएगा लास्ट तक ताकि आपको पूरा news मालूम हो जाए। अगर आप नए हो तो सब्सक्राइब करना, YouTube Facebook जहाँ भी देख रहे हो शेयर करना, कुछ भी पूछना हो तो कमेंट जरूर कीजिएगा, इंशाल्लाह कमेंट का जवाब देंगे। बाकी मिलते हैं आपसे आ, कल। आइए news जानते हैं। सबसे पहले मैं बोलूँगा, अगर आपने saudi अरब में दवा लगाई है कोरोना की, आपने कौन सी दवा लगाई थी, पी फाइज़र या कोविशील्ड या अस्ट्राजेनेका की कोई दवा लगाई है आपने, कमेंट करके बताना, क्योंकि अस्ट्राजेनेका कंपनी ने नया ऐलान किया है जिसको देखते हुए बहुत सारे लोग घबरा गए हैं। घबराने के हम भी घबरा गए क्योंकि मैंने भी भाई दवा लगा रखी है। अब तक जो india में news आ रही थी, अब saudi गवर्नमेंट ने भी ऐलान कर दिया है। देख सकते हैं यहाँ पे, the AstraZeneca corona virus vaccine is being withdrawal world wide. यहाँ पे कहा, मैंने कहा ना, खून के थक्के जम जाते हैं, कुछ हार्ट अटैक का प्रॉब्लम्स वगैरह, ये हो सकता है, हो सकता नहीं है, हो रहा है लोगों के साथ में। ऑफिशियली news saudi गजट के आप ऑफिशियली देख सकते हैं, यहाँ पे शेयर किया गया है। तो घबराने की बात नहीं है, बट अपना ख्याल रखिए। अब इसके बारे में देखो कौन सी दवा लगाई जाएगी बाद में, क्या पता कोई नया दवाई का ये लोग सोच रहे होंगे, तो खर्चा तो जोड़ना है ना, कुछ ना कुछ सिस्टम करना है, इसकी वजह से ये कर रहे हैं। देखते जैसा जो अपडेट आएगा। बट फ़िलहाल तो कोरोना की कोई दवा जो शेयर की गई थी इन लोगों के थ्रू, वो तो सबने लगा लिया, बाकी आगे देखते हैं क्या होता है। अब देखो दो साल तीन साल के बाद news निकल के आ रही है, ये रिसर्च है, ये रिसर्च है, बताओ। अब जिन लोगों ने पी फाइज़र लगाया, मैंने एक पी फाइज़र लगाया था, मैंने एक अस्ट्राजेनेका का कोविशील्ड लगाया था, फ़िलहाल मुझे कोई तकलीफ़ नहीं है, बट कई लोगों को तकलीफ़ किस बात की है कि कहीं उनको हार्ट अटैक वगैरह कुछ ना हो जाए। सो ध्यान रखिए अपना, बी केयरफुल। बाकी इससे घबराने की ज़रूरत नहीं है आपको, इनका कहना है। आगे news जानते हैं। saudi अरब में अगर आप पैसा भेज रहे हो बैंक से ऑफिशियली या किसी कंपनी के थ्रू पैसा भेज रहे हो या किसी हुंडी वाले के थ्रू पैसा भेज रहे हो, तो सावधान रहिएगा। अवैध विदेशी मुद्रा कंपनियों से सावधान रहें, अवैध कंपनियों से सावधान रहिए। इनका कहना है कि कुछ लोग जो है, चेतावनी दी गई है ऑफिशियली और कहा है कि बहुत सारे लोग जो है ऐसा काम कर रहे हैं saudi अरब में, धोखाधड़ी करने वाले भ्रामक ऑनलाइन निवेश, मतलब कि ऑनलाइन में सिस्टम बहुत सारा आ गया है कि आप यहाँ इन्वेस्ट करें, वहाँ इन्वेस्ट करें, तो ऐसे कंपनियों से सावधान रहिएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। और किसी भी कंपनी में आप इन्वेस्ट करते हैं तो देख समझ के काम कीजिएगा। और आपको बता दूं saudi अरब में ब्याज का सिस्टम नहीं है, और अगर आपको बैंक से पैसा भेजते तो कोई दिक्कत नहीं, किसी हुंडा हुंडी से पैसा भेजते तो सावधान रहिएगा। सावधान की बात समझ जाओ, आगे आपकी बात जो हम आपको बाद में समझ में आ जाएगी, मेरी बात जो होती है ना सही रहती है। हज को लेकर अपडेट है भाई, नियम कानून को ताक पर रख पे कई लोग जो है ना इन नियमों को तोड़ते हैं भाई। बिना हज परमिट के आप saudi अरब में एंट्री नहीं कर सकते, चाहे आप किसी भी जगह से आ रहे हैं। मक्का में सेंट्रल एरिया, मुशायरा, मुकद्दसा, हरमैन ट्रेन, रेलवे स्टेशन, कहीं से भी किसी भी एंट्री पॉइंट से अगर आप विदेशी भाई या saudi एंट्री करते हैं तो दस हज़ार रियाल का जुर्माना आप सबको पता है लगाया जाएगा। और एक बात अभी मैं और शेयर करूंगा, उल्लंघन करने वाले निवासी या saudi अगर पकड़े जाते हैं तो उन पर डबल जुर्माना लगाया जाएगा, प्लस अगर आप नहीं मानते हो तो आपको और भी कार्रवाई की जाएगी, आपको देश से निकाल दिया जाएगा। ये बात अभी तक यहाँ पे सीमित नहीं है, अभी आगे मैं आपको बताने वाला हूँ, आप सोचोगे कि अभी आगे मैं क्या बता सकता हूँ। ध्यान से सुनो, जितने भी हमारे भाई टैक्सी चलाते हो आप सबके लिए ऑफिशियली अनाउंसमेंट किया गया, खुशखबरी नहीं है, बैड news है। अब यहाँ पर मैं आपको शेयर कर रहा हूँ, यहाँ आप देख सकते हैं हज सीजन के दौरान कितने सारे भाइयों को जॉब की ज़रूरत होती है। तो हज सीजन का जितने भी भाई अगर आप कोई काम करना चाहते हैं saudi में रह करके या india में रह करके कोई भी हो, तो अपने अपने वेबसाइट दिया गया ऑफिशियली saudi अरब का, उस वेबसाइट पे आप रजिस्टर कर सकते हो। और किसी भी धोखाधड़ी के तहत आप किसी भी कंपनी के थ्रू मत जुड़ना जो आपसे पैसा वसूल ले हज के खिदमात के वीज़ा के नाम पर, ध्यान रखना। मक्का में नया ऐलान, अब आप सुनो ड्राइवर भाइयों, मक्का में सभी जांच एजेंसियों पर जितनी भी चौकसी है सभी पर परमिट चेक करने के लिए ज़बरदस्त भीड़, मतलब पुलिस की गहराई तक ज़बरदस्त जो है चेकिंग के लिए करने के लिए सभी लोगों को लगा दिया गया। हज सीजन चलना शुरू हो चुका अल्हम्दुलिल्लाह, और इसको लेकर के ज़बरदस्त चेकिंग पुलिस वुलिस हर जगह पे ऐड कर दिया गया डबल डबल। और परमिट नहीं होने के बाद Iqama अगर आपका वैध नहीं है तो आपको एंट्री नहीं मिलेगी। कानून के मुताबिक जो कोई भी बिना परमिट के लोगों को मक्का ले जाता हुआ पकड़ा जाएगा उस पर पचास हज़ार रियाल का जुर्माना और छः महीने की जेल की जाएगी। कोई टैक्सी चालक अगर आप अपने गाड़ी में पैसेंजर बैठाते हो मक्का में और आप लेकर के जाते हो हरमैन शरीफ में कहीं पे भी लेकर के जाते हो तो ध्यान रखना, वरना आपका फ़ाइन लगेगा पचास हज़ार रियाल का। कमाओगे दस रियाल, पचास रियाल और पचास हज़ार रियाल जुर्माना लग जाएगा। तो ध्यान दीजिएगा, ऐसे लोगों से बचिए क्योंकि आपको फ़ाइन लग जाएगा। अब बात करें मदीना के अंदर का, मदीना में एक बहुत ही बुरी घटना हुई है जिसमें एक मुसलमान भाई ने मुसलमान बहन को छेड़ा है। जी, एक विदेशी को गिरफ्तार किया गया है। आपको बता दूं इकबाल नाम है जिनको गिरफ्तार किया गया और ये विदेशी जो है पाकिस्तानी है। पाकिस्तानी भाई ने एक saudi लेडी को परेशान किया है और इसको छेड़ा है रोड पर ही और इसको जो है दो साल की जेल और एक लाख रियाल का जुर्माना लगाया गया है। इसको इन्होंने जो है पाकिस्तानी जो है ना इन्होंने टच किया है गलत तरीके से, कुछ गलत हरकत की है, वो मैं आपको यहाँ पर शेयर नहीं कर सकता क्योंकि YouTube का रूल बड़ा हार्ड है। अभी कल परसों मैंने वीडियो कल मैंने वीडियो शेयर की थी आप सबको कि हमारे एक ये रियाद में इंडियन भाई ने फांसी लगा ली थी रियाद में, आपको पता नहीं क्या रीज़न था ए बी सी डी, वो वीडियो को यूट्यूब ने टेक डाउन कर दिया जिसकी वजह से वो वीडियो मुझे हटानी पड़ी। अब मैंने उस वीडियो में कुछ भी नहीं कहा तो भाई यूट्यूब का सिस्टम बहुत ही ख़तरनाक है, ये कुछ भी गलत वर्ड पता नहीं क्या हो गया इनको नहीं हो गया, मेरी वीडियो ही हटा दी। तो क्या कर सकते हैं, अगर आप saudi में हो कोई भी गलत कदम मत उठाइए, इस तरीके से हरकत मत कीजिए क्योंकि यार बहुत बुरा लगता है। पाकिस्तानी लोगों की तो आदत हो गई है, क्या कहा जाए, सेफ़ नहीं है पाकिस्तानी लोग, उससे काम भी करवाते बड़ा मुश्किल है saudi लोग। आलू की खेप में भाई 27 किलो नशे का सामान पकड़ा गया है, 27 किलो आलू के खेप में। यहाँ पे आप देखो प्रॉपर वीडियो शेयर की गई यहाँ पे ऑफिशियली वीडियो में आप देख सकते हैं किस तरीके से ये गाड़ी है, इसको पूरा चेकिंग के लिए किया गया है। और आलू वालू खाते हो तो ध्यान से, वैसे आपको बता दूँ ये नशे वाला आलू जो है आपके पास नहीं आया है, ये नशे वाला आलू को रोक दिया गया। फूड ड्रग्स की ऑफिशियली जो टीम है उन्होंने चेक के तौर पे पकड़ा और वहाँ पर रोक लिया गया है। तो अपना टेंशन मत लीजिए खाने पीने का। तो ये थी कुछ news जो अभी आपको मैंने शेयर किया। बस मैं ये कहना चाहता हूँ कि अगर आप saudi अरब में हैं तो कोई भी ऐसा वैसा काम मत कीजिए जो हमारे भाइयों को बुरा लगे। और लास्ट की एक news बताना चाहूँगा, अगर आप saudi में फंसे हैं तो इंडियन एम्बेसी से मदद लीजिए, क्योंकि इंडियन एम्बेसी मदद करती है। क्योंकि हमारे एक भाई का, एक नहीं हमारे 30 से 35 भाइयों का हेल्प किया गया है। अब किसका है ये अगली वीडियो आपको कल दोपहर में देखने को मिलेगी। जितने भी भाई आप हुरूब में हो, कफिल से परेशान हो, कंपनी परेशान हो, कंपनी सैलरी नहीं दे रही है, तो आपको इस तरीके से रूल फॉलो करना है लगातार, then आपका काम हो जाएगा। और किसी भी इलीगल लोगों से काम वाम कराने की ज़रूरत नहीं है आपको आने के लिए india. दो हज़ार रियाल दो, दस हज़ार रियाल दो, इस पर मैं बिग एक्सपोज करूँगा कुछ लोगों का, बट नाम नहीं लूँगा। सो बने रहिए चैनल पे, वीडियो शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। गर्मी के कारण मेरा बू पूरा हालत बुरा है क्योंकि लाइट नहीं हमारे यहाँ, बहुत दिक्कत है, जिसकी वजह से मैं ऐसे बैठा हूँ, बार बार पसीना पोंछ रहा था। वीडियो में कुछ उल्टा फुल्टा ही बोल दिया, पता नहीं क्या, गर्मी बहुत लग रही है। शुक्रिया, वीडियो शेयर कीजिएगा। और हाँ, आपसे बोलना चाहूँगा, लगभग मेरे पास में तीस हज़ार समथिंग, उनतीस तीस हज़ार, तीस हज़ार के समथिंग मेरे पास मस्जिद का पैसा आ चुका है।
आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप शेयर करें इस वीडियो को या फिर ये क्लिप काट के इंस्टाग्राम कहीं पर भी शेयर करें। हमारे मोहल्ले में मस्जिद है, ये मस्जिद के लिए मैं सोच रहा हूँ दो मंजिल का इंतज़ाम। फ़िलहाल हम गाटर पत्थर लगाएंगे इसमें। गाटर पत्थर मतलब लोहे के ऊपर जिस तरीके से मेरा घर बना हुआ है, पत्थर लगा करके हम दो मंजिल का काम करेंगे, क्योंकि बड़ा मस्जिद बनाने के लिए हम थोड़ा ज़मीन भी लेना पड़ेगा और इसके लिए हम थोड़ा सा थिंकिंग करेंगे। सो जब तक के लिए दो मंजिल के लिए हम ये थिंकिंग कर रहे हैं। फ़िलहाल गाटर पत्थर का जो हिसाब है वो अस्सी हज़ार के समथिंग है, मिस्त्री का छोड़ के और भी बहुत बहुत सारा सामान होता है वो सब छोड़ करके। तो प्लीज़ अगर आपसे हो सके तो यूपीआई है यहाँ पे, प्लीज़ सेंड कीजिए, मस्जिद में ज़्यादा से ज़्यादा इमदाद कीजिए, अल्लाह के घर को बनाने में सपोर्ट कीजिए। मैं भी सपोर्ट कर ही रहा हूँ, मैं भी लगा हुआ हूँ आप लोगों के ज़रिए। मैं सिर्फ यहीं से सपोर्ट ले रहा हूँ, बाकी कहीं से नहीं ले रहा। जो मेरे से बन पाएगा अल्हम्दुलिल्लाह मैंने दिया भी है और भी आगे देंगे। जो भी खर्च करेंगे आपका पैसा वो उसके बारे में प्रॉपर वीडियो बना करके आपको बताएंगे, ताकि आपका पैसा कहाँ जा रहा नहीं जा रहा है। ये वीडियो जो लास्ट वाली वीडियो का पार्ट है, ये वीडियो पूरी वही देखते हैं जो मेरे प्योर चाहने वाले, पर डे देखने वाले, news सुनने वाले हैं, वही यहाँ तक देखते हैं। क्योंकि मैं शुरू में ये बात बहुत कम बोल रहा हूँ कि कई लोगों को इरिटेट हो रहा था हमारे मुसलमान भाइयों को। खैर चलो कोई नहीं, बहुत शुक्रिया। शेयर कीजिए वीडियो को। मस्जिद में जो हो आपको हो सके दो रियाल, एक रियाल, पाँच रियाल, दस रियाल, बीस रियाल, एक रियाल भी भेज दोगे ना तो बाईस रुपया होता है। अगर सौ आदमी बाईस रुपया भेज दे तो बाईस सौ रुपया हो जाएगा एक दिन का। देख रहे हो, शेयर करें वीडियो। अल्लाह हाफिज़।